हेलो दोस्तों वेलकम टेशाने बाला जीवाम आज के बहुत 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 ज्यादे इंप्रण चैप्टर है और इसकी पाउर नोर्स आपके सामने हैं तो बेटा ध्यान से देखना है कितने तीन पेज़ेस में इतना बड़ा चैप्टर कम्रेड हो जाएगा इसमें कोई केरफुल इसको आपके लिए डिजाइन किया गया है तो यह उन बहुत ही चंद कुछ चाप्टर में से ऐसा है पाउर नोर्स के कि जो तीन पेज में कम्रेट हो रहा है बिलको सही बात है तो भाई चलो शुरुवात करते हैं आज की बहतरी सेशन की जैट इस मॉलेकुलर बे नुकलोटाइट के तीन कंपोलन्ट होते हैं आपको पता ही है एक है नाइट्रोजिनल बेस एक है पेंटोज शुगर एक है फॉस्पेड गुरूप नाइट्रोजिनल बेस के अगर मैं बात करू तो यहां पर प्यूरिन में मेरे पास आते है एजी पूरी तो लेना डैट इ ल तो नुकलोटाइड बन जाता है फॉसपेड का 5 फॉसपेड का ही मतलब बस भता रहां है कि मैं तो फाईव डैस END पर होगा यहीता जोड़ी ट्रीक होती है мама इस issue कर लिए नोट कर लिया करो को फ्री ओएच ग्रूप आपको 3-डेश एंड पे मिलता है बहुत ही बेतर ही नहीं से कि यह पर बन जाता है कि 5-डेश एंड डियाने के पास हम कहते हैं कि डियाने के लबस्टाइड मॉलिग हो जिसके पास थ्री डाश एंड होता है तो 5-5 मतलब 5-5 यह 5-डेश एंड को न अगर मैं धान से देखो तो मुझे यहां पर यह पता चलता है कि यहां पर शुगर नाट्रोजंबेस को यहां पर मिला गया है विद्धरप एंड ग्लाइकोसिडिक बॉंड ओके दो नुक्लेटर अपस में जूड़ते हैं विद्धरप फॉस्पो डाइस्टर बॉंड ओके आगर मैं बात करो तो यहां पर होता है लाइक बात करो सिगर ऑट उट यहां पर नाम को वह पूछ लिया जाता है कि धामीन का क्ीमिकल नाम क्या हैं थामिन का नाम वह से ओकलियाeft बात करें स्चैन नव कि यहां तक तो बात पता चल गई थी कि यह से रहता है सेल रहता है चल के अंदर लिकान नहीं पाए जैसे बहां निकालते थे DNA ब्रेक हो जाता था इसके बाद आये विलक्रों फ्रैक्लिंग जिन्होंने का कि हम तो DNA को निकालेंगे अपने यूज करेंगे एक स्रेट diffraction technique उसका फोटो लेंगे फोटो निकाल के देखेंगे कि बने पर इन धीन ने इस तरह किष्टार क्या है उसके बाद हमादा है इसका क une sa है उसके इन दोनों को मिला के यहां फर सफिट्च में रिसमें करेंच करके उसके उपर बेस वैट्सनों क्रीक सहाब ने पताया कि आपका जो DNA molecule है यह रहेगा कुछी इस तरह किसे इस डबल stranded DNA molecule यह इन्होंने बता based on the observations of the wilkinow frankly वैट्सनों क्रीक ने यहाँ पर प्रपोस किया DNA double helix model यह बात यहाँ पर प्रपोस कि उन्होंने साथ ही में बहुत important बात है कि यहाँ पर उन्होंने यह भी पताया कि DNA double standard है बेटा लेकिन DNA का replication भी semi conservative होगा वह भी इस वक्त इन्होंने यहाँ पर बताए प्रू नहीं किया मैं बात कर प्रपोस किया था यह होता है दिमाग बैट चीजे पता नहीं है लेकिन उसके बारे में जानकर इतनी है कि भाई मैंने आखोस है तो नहीं देखा लेकिन इसका replication भी semi conservative होगा यह बात उन्होंने प्रपोस किती सबसे पहले वैट्सनों क्रिक ने उसके बाद उसका अगर मैं यहां पर ध्यान से पड़ू तो मुझे यह दिखाई देता है कि इसमें मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि सी किसमें double bond किसमें triple bond इसमें ज़रूरत नहीं जिसका सी है उसके पास मतलब क्या है एब से थर्ड अल्फाबेट तो थर्ड अल्फाबेट वहां पे पर बॉंड बनाएगा जब भी बॉंड बनेगा तो सीविल फ्रम ट्रिपल बॉंड विद जी वाईले फिट डबल बांविट टी राइट हैंडे क्लिक्स इसमें बहुत इंपॉटन इमसे को पूछा जाता है राइट हैंडे हैंडे आप देन डिया ने बी राइट हैंडे इस जूर्व लाथ हुए तो यहां पर कमपॉर्ट की रहा हमित है 14 भर बैंसे नहीं पर कर दी नहीं ब Community that उनसके बाद और फ्रांसिंस ऑ ख्रीक ने एक बात कर्वी क狗्तिन halls रेफी से इंस वहां चाहित धन रोटीन बंता है और उन्होंगस ब्लटेण of a protein synthesis central dogma का complete नाम है central dogma of a protein synthesis जहाँ पिरिक्स साब ने हमें बता है कि DNA से transcription होके RNA बनता है RNA का translation होके protein बनता है यहाँ पर अगर मैं बात कुरू तो इससे कहा जाता है central dogma protein synthesis DNA का replication होना बेटा ये central dogma का part नहीं है I repeat DNA का replication होना ये central dogma का part नहीं है आप कहोगे कि सर NCRT ने तो ऐसा ही दिया है तो आप क्यों बोल रहे हो कि DNA का रिप्लिकेशन हो ना से इंटर डोगमा का पाट नहीं है एंसे ने इतना बता रहे हैं तो यह भी बता ही देते हैं राइट ने कर पाट अफ प्रोटीन सिंथेश के लिए आपको डियेन को रिप्लिकेट कराने की ज़रूरत नहीं है सही बात है यहाँ पर एक वायरस रहता है जैसे कि इसके पास रिवर्स ट्रांस्क्रिप्टेशन होता है नॉर्मली डियेने से आरेने बनता है लेकिन इसके पास डिव कर देता है आरे से डिने बना देता है दो प्रोसेश को डाथे निजम स्कॉल्ड ऐस्ट रिवर्स ट्रांस्किप्टेश सही बात आट नॉकेशी में इतना बड़ा डियेने के से आजा गा तो देखो प्रोकेरिस क्या अगर बात करें प्रोकेर श्मतलम मैं बात कर रहाँ यह is contained in the nucleotide आपको पता है कोई भी membrane-bound organelle bacteria की पास नहीं रहता है यहां पे यहां पे कोई भी nucleus नहीं रहता तो DNA कहां पे रहता है मेरे दोस्त तो DNA अगर मैं देखो कि इसका DNA रहता क्या पर है इसका DNA से ऐसे पड़ा हुआ रहता है लेकिन इस रिजन में पढ़ा हुआ है उस रिजन को नुक्लियोड कहेंगे ओके डिने और कुछ यहां पे नौन हिस्टों प्रोटीन होते हैं जो इसको आपस में होल्ड करके रखते हैं तो मुझे बात समझ में आई कि बैक्टरिया का जो DNA है नुक्लियस के अंदर नहीं रहता उसके पास नौन हिस्टों प्रोटीन होते हैं जब कि इसके पास होते हैं हिस्टों प्रोटीन बात करते हिस्टों प्रोटीन क्या है इसको पकड़के रखना है तो हम क्या करते हैं हिस्टों नाम के प्रोटीन के उपर इसको गोल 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 वाइंड आप करके रखते हैं हिस्टों कि इसके पास है लाइसिन और अर्जिनीन ओके हिस्टन प्रोटीन सार ओर्गनेजर हिस्टोन ओक्टैमर येस यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यह टोटल आठ होते हैं ओके राइट तो एच्ट्री एच्पोर आगे दो पीछे दो होगे च्छा एच्ट्टू एच्टू बहार प्रेजेंट होता है यह एक इंपॉर्टन एम से क्यों है वह भी हमने नोट कर लिया है मेरे दूस्ट डियने और हिस्टोन मिलके जो यहाँ पर मुझे श्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इस्ट्रक्चर को मैं नुक्लियोजोम कहता हूँ अगर मैं यहाँ पर बेस प करके रख रहा है ओक्टैमर यह डियने अराउंड 200 बेस पर रिपीटिंग उनिट अप नुक्लियोजोम कष्ट्चर दिखाई देगा कि यहाँ पर कुछ हिस्टोन ऐसे लगे दिखाई देंगे तो मैं कहता हूँ इस इस बीट्स ऑन श्ट्रिंग इसे मुझे दिखाई दे रही है ओके नुक्राइटीं फाइबर वीच वर्ड़ कंडेंश नमेटाफेस बात करेंगे से सथाइकलम इसके बारे में कि डियने जो बहुत ज़दा कंडेंश होता है मतला बहुत ज़दा रैप-प करके रखा हुआ रखा हुआ होता है जैसे आप देखो आप हेड़फोन लगाते हैं उसके बारे में डाल जो बाहर निकालते हो कि आपका हेड़फोन इंटेंगल हो चुका है वैसे नहीं होना चाहिए इसलिए आपन ने आप हिस्टून का यूज किया हिस्टून के उपर उसको रैप-प करके फिर आराम से रख दिया इसको और जब रैप-प करके रखेंगे में डाफेस में पैकेजिए आप क्रोमटिन इसलिए अब आप करते हैं अब बात करते हैं अब बात करते है यहाँ पर आगे now the loosely pack chromatin भाई थोड़ा light stain लेता है इस type की chromatin को हम you chromatin कहते है इस type की chromatin को हाँ you chromatin कहते है जिसका transcription भी होता है तो हम कहते हैं धीकर transcriptionally active chromatin day sleep back chromatin stains dark and it is called as heterochromatin यू क्रमेटीन एक्टिव होता है यह बात हो भी हमने नूत कर ली है अब बढ़ रहे हैं आगे ओके भाई साब चलो अब बाई साइंटिस धूंडने लगे कि सबसे पहले थो हमें पता नहीं था कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में इन्फरमेशन को लेके जा रहा है तो कई सारे एक्सपरिमेंट हुए उन आफ दे एक्सपरिमेंट जहां से इंसेटी शुरुवात करते हैं वह है ट्रासफॉर्मिंग प्रिंसिबल का यह भाई यह भाई साब बात हमें दी है ग्रिफिस ने ग्रिफिस परफॉर्मेंट्स ऑन इन्हों ने एक्सपरिमेंट किया और उसके बाद उन्हें ने प्रूव करके दिखाई प्रूव डाद ट्रासफॉर्मिंग प्रिंसिबल एक्जिस्ट बट नेचर ऑप दे जिनेटिक मट्र कुड नॉन बी डिफाइड बेसिकली यहां पर इन्होंने क्या किया था तो यहां कि बना दी रफ कॉलनी और स्मूट कॉल स्मूट कालों का उन्होंनि कु कुछ ऐसे कालनी होती हैं जिसके बाहर ये परूटिन ग्लाइकको क kidney होता है दिखिक व cancer क्या क्योंट में दिखांड नियुक्फ को थे ग्रिफिज साहब ने इसका adorable यहीं टो चूहां नहीं중 है बेसिक एक प्रोटीन की लेयर मान सकती हूं जिसके वज़े से यह चुहा मर जाता है देखो मर गया फिर उन्होंने क्या किया उन्होंने क्या कि इसको भई इसको हिट किया हिट करके इसका इंजेक्शन दिया तो चुहा जिन्दा रहा क्योंकि प्रोटीन की लेयर है प्रोटीन करके दिया तो इससे भी मरा नहीं तो यहां पे चुहा मर तो ग्रिफिच्छाब ने का इसा कियो हुह वह है इसको तरा इसको ट्रास्फर्म कर दिया दिस ग्यां पर यह था जब उन्होंने एक्स्पेरिमेंट किया कि याँ पे जो ड्यान था इसको जलाया तो ड्यान फ्री हो गया जिसके अंदर इसके अंदर चिप गये और इसको भैई अब इसकी स्मूथ कॉलनल इंपनी सुरॉफ कॉलनल इन तो किस ने बताया कि transforming principle DNA है एवरी मेकलियाड और मैक काटे ने बताया कि यह जो ट्रासफोर्मिंग principle है यह बात यहां पर की गई थी उनके द्वारा सो यह बैक्टिरा कॉज्ज रफ बैक्टिरा तू बिकम ट्रांसफॉर्म और यहां पर बात यह हुई थी कि सब्क आइए ब्याएं आइस तरह से एक चीज उन्होंने भी और मना रहा है उन को पता स्बीन होता है वम डियेनLY की वज़े से राफ बैक्टेरिया स्मूथ में बंदल पाया है यह बात उन्हेंने कही तो उन्होंने कहा कि बहुत इस उन्हेकोप उनकी बाद को लोगों ने माना, नहीं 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 को पुरी दुनिया माना, हर्षब चेस के बाद लोगों ने दुनिया में मानना कि genetic material is deadian, ऐसा कुछ सा experiment ठाऊ उनका, उन्होंने E.coli के उपर एक experiment किया, basic एक E.coli होता है, E.coli को यह जो bacteriophagy infect कर देता है, आपको यहाँ पर देख भी रहा है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हो, अप कुछ बच्चे कहते हैं कि सर, पाल नोर् क्योंकि आपने anxiety पड़ी है, सिब इसको धुनला सब कुछे देखोगे तो भी याद आ जाएगा, सही बात है, तो देखो यहाँ पर, बैक्टिरया को, बैक्टिरयो फेज ने E-COLA को इża बैक्टिरयोफेज, अपना DNA E-COLA के अंदर डाल देता है, अब इन्वह ने बैक्टिरयोफेज को मुझे sulfur-continue bacteriophage दिख रहा है और दूसरा बैक्टिर फेज ऐसा बनाए जिसके DNA में उन्होंने फॉस्पराइस डाल दिया जाहिर से बात है किसी कि dna को मैं जब मुझे radioactive बना रहा है तो डna के अंदर ज hunting इस यसी बाना बदाए तो दिन इंक एच्ज आप छोड़ का है ए सरां इज चुनने को इन दोनों को इंफेक कर करके देखा तो होता क्या है ढोटन वह दिसके नहीं पता था ओर उनको तो यह दिखाई दिया कि भाई जो जिनेटिक मटेरिल है इस इकोलाई के अंदर चला गया है लेकिन वहां से कोई रेडियाक्टिविटी मिली नहीं इसका मतलब भी हुआ कि भी प्रोटिन्स बैक्टिरा के अंदर नहीं जाते जबकि यहां पर उनको पता चला कि यह जो रेड आपकी DNA सेल के अंदर जाता है इसके मतलब DNA जो इंफर्मिशन लेके जाता है इस तरह कि उन्होंने एक्स्पिर्मेंट किया इसको बहुत ही बेटरी विजुल के साथ हमें सीथरी सीरीज में कंप्रीट भी किया था बेसिकरी जो इंपोर्टम पॉइंट आप नोट कर रहे हो यह रहे हैं के बाते ही आप बाते हरी आप ऑ यह पर नोट करने अप अफ्यूब वाइरस वाइरस कुछ वाइरस भी होते हैं जहां पर आप करता है बेट गेने अटर जिनेटिक मतिरियल है बेटा ऐसा क्यों हुआ कि ने भाई साव यह बेटर जिनेटिक मतिरियल है सब्सक्राइब ठीकिश अपनी कॉपी इन्हें जल्दी मॿूटेस नहीं होता है ये अच्छी कudge इसलिए अच्छा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में इंफर्मेशन लेके जा रहा है बीच में मुटेट नहीं हो रहा है जल्दी-जल्दी राइट नहीं तो मेरे से लेके जा रहा था जिन बीच में मुटेट हो गया दूसरे कुछ अलग जीन बनाके नहीं जनरेशन में लेके जा रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए तो वही चीज़ों करता है इट एक्सप्रेस इसे विंद फ़र्म मेंडिलन क्यारेक्टर के फ़र्म में अपने वह खुद को एक्सप्रेस करता है यह बात हो रही बात हो रही है कि DNA पहले आया कि RNA पहले आया देखो यह बात है तो इसके वज़े से RNA is more reactive than the DNA and RNA act as a messenger adapter structure it has got structure it act as a catalyst also to RNA की कई सारे रोल हैं तो हम कहे रहें कि RNA पहले आया DNA आपका RNA से बना है सही बात रिप्लीकेशन के बारे में बात करते है वैट चैना क्रीक प्रपूस देखो मैं यही तो बात कहे रहा तब कि वैट्सों क्रीक ने DNA रिप्लीकेशन को प्रोपोस किया है वैट्सों क्रीक प्रपोस दे ने रिप्लीकेश सेमी कॉंसर्वेटिवली यहाप इंपोर्टन बात है कि उन्होंने यह चीज़ प्रोपोस की हाला कि उसको अगे क्या बात हुँ यहाँ यहाँ पर उन्होंने क्या कि एक बनाया ऐसा डियने बनाया जिसके इंधिन फ़िप्टिम इसोटें नहीं थो देखो आंपे सिर्फ टीन केहिए के उन्होंने यहाओ इंटर ट्याला इन अन्दर तो दोन फिप्टिमे एं उसको रिप्लिकिट करा रहा आन्यों इस मीडियम में इन फोर्टीन नैट्रॉझогन आइसोटोप है जाहिर सी बात है उसने डिने रिप्लिकेशन जब हुआ तो दो स्टैंड बनी एक ऐसी स्टैंड बनी जिसके पास एन 15 नहीं स्टैंड का नई स्टैंड बनी तो उसके पास एन 14 है जिसके बास both. यहाँ से खाद दिये एक ऐसी बैंड जो राइंट 10 अब हैं जो हैं एक राण जो कि अप्रिद मीन इस्टैंड इस्टैंड की अधी उपर experiment किया, N15 is not a radioactive isotope and it can be separated from the N14 only based on the density N14, एक light isotope है, सही बात है बेटा, ओके, अब बात करते हैं, आगे, अब बात करते हैं, आगे, फाइन भाई साथ, चल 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 टेलर पर फार्म एक्सिपरिमेंट और विश्याफ है, जैसे, मिजस और स्टाल ने इकोला के उपर experiment किया, वैसे experiment टेलर साब ने किया, लेकिन उन्होंने plant cell के उपर experiment किया, उन्होंने fascia fava का use करके DNA replication semi conservative nature है, यह हमें प्रूव करके दिया, बात कर रहे हैं, यहाँ पर replication होता किस तरीके से है, तो देखो, नुक्लोटाइट जुड़ जुड़ के DNA बनता है लेकि DNA बननाने के लिए यहाँ पे इनर्जी को न देता है कि है वो ATP देता है नहीं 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 मेरे दोज यह हैं से अपको ये खेह रही है कि डी औरफ Commissioner डी यह Nouक्लोटाइट भी प्रोवाइड करा रहा है और यह एनरजी भी प्रोवाइड करा रहा है यहाँ बनती है वह बनती है फाइव दैस्ट टू थी डाइक्शन में सबसे पर ने को ओपन किया जाता है जिसे हम रिप्लिकिशन फॉर का कहते हैं उसके बाद यहां पर क्या होता है देखो यहां पर दीने पहले में पाच बज़े से तीन बज़े तक नई बना रहा है जबकि दुसरी स्टेंड जो है जिस टैंड को हम यहां पार कहते हैं गाडमेंकार्च कहिते हैं न तो दुखड़े दुखड़े में बना दिया तो यहां पे DNA लाइगे नाम का एंजाम आता जो कि एमसे को कई बार पुछा जाता है कि DNA लाइगे इसका यूज होता है उकाजा की फ्रैग्मेंट को जोडने के लिए कि DNA replication शुरुवात कहा से होती है तो इन्सेट कहते हैं कि DNA double standard molecule है यहाँ पे कुछ-कुछ रिजन में DNA सबसे पहले open ओना शुरू हो जाता है उन रिजन को original replication कहते हैं replication does not initiate amdamply at any place in DNA there is a definite region in a DNA where the replication originate और DNA का रिपेशन कहा पर होता है AS phase में AS phase का नाम है synthetic phase क्योंकि DNA का synthesis यहां पर होता है DNA का replication हमें यहां पर दिखाई देता है AS phase of a cell cycle में सही बात है बेटा बात करें transcription की transcript script लेके जाना DNA से कौन लेके जाता है RNA transcription मतलब क्या कि DNA से RNA बनना यहां पर बात हो रहे transcription की जहां से DNA चारने बन रहा है transcription only particular segment of the DNA and only one of the two strands is copied into RNA बात यह हो रही थी कि DNA replication में complete DNA की नई copy बन रही थी लेकिन transcription में जो मुझे protein बनाना है उस particular gene को ही मैं transcript करता हूँ यह बात हो रही यहां पर transcription unit में हमारे पास होता है सबसे बले promoter एक होता है structural gene और एक होता है terminator region बात यह हो रही है यहां पर कि यह रहा आपका DNA सही बात है double standard DNA है इस DNA में अब जो RNA polymerase आता है तो DNA से RNA polymerase क्या करा देता है इस तरह के से मारे ने बना के देता है लेकिन RNA polymerase को पता नहीं है कि कुण से रिजन का transcription करना है तो यहां पर होता एक promoter region यहां पर होता है termator region बीच में होता structure gene तो यह बनाता है transcription unit DNA dependent RNA polymerase एक ऐसा RNA polymerase यहां पर आता है जो DNA का यूज करता है तो मैं उसे DNA dependent RNA polymerase कहता हूँ इसी डारेक्षन में चाहे ओडियान ने polymerase और ने पॉलिमरज नई स्ट्रैंड हमें से आ इसी डारेक्षन में बनेगी इसे ही बात निउस्ट्रैंड इस फॉर्म इन फाइच तो थी डारेक्षन यही में बात आपको बता रहा था यहां पर बात हो रही है यहां पर हां बात हो रही है यहां पर कि जिस स्ट्रैंड का यहां पर हम transcription कर रहे हैं जहां से जैसे इसका हम transcription कर रहे हैं तो इसे में template strand कहता हूँ इसे में क्या कहता हूँ इसे में template strand कहता हूँ सही बात है और जो दूसरी स्टेंड है उसे में कोडिंग स्टेंड कहता हूं क्योंकि जो दूसरे स्टेंड है इसका और इसका न्यूक्लिटर सेक्वेश्ट में दिखाई देता है कुछ इस तरह किसे बात यहां पर की जा रही है इता जाए तो बहुत इंपर्टन पॉट है इंसी को खिचेगा यहां पर एक जमने ट्राइ करेगा कि आपको पकड़ ले क्योंकि कोडिंग स्टेंड से क्या भई कोड करने वाला आरेने बनता है नहीं यहीं तो बात हो रही है आपे तो इसको भी हमने नोट कर लिया है बढ़ते हैं बात करते हैं ट्रांस्किप्शन उने पास यहां पर प्रोमोटर रिजन होता यहां पर मदद करता है उसके बाद आरेने न teps आता है और इसका Sports करा देता है इंक आरेने पॉलिमरह का काम नहीं है यहां से रिके यहां तक तुम को डेले का यूज करके यह बात यहां पे हो रही है जो आर औड आइन और भी चली रहा है बात करेंगे और फीच्में इंसेटे हैँ में बीट में जीन के बारें से देखुएंअ ही है जो कि यहां पर tRNA यहां ओर नी बनाता है डियनुस से स्कोर्डिंग फर्डंव ने देखो बात क्या हुरेards यहां पर ध्यांद से देखो अला कि यह बातिमारेस सब से सीथरी सीरीज में बता ही है यहां पर डिययने है इस ना से मांझे से Dollar और यहां से यहां से यह मारने बनेगा तो हमारने का ट्रांसलेशन होके यहां पर प्रोटीन भी बनेगा तो यहींसे क्या कहती है कि dna sequence coding for the mRNA भाई ये भी sequence code कर रहा है ये भी code कर रहा है लेकिन जो mRNA के लिए code कर रहा है उस dna sequence का हम cistron कहते हैं मतलब cistron बे proteins बनाते हैं सही बात है प्रोकेराइट के बात करूँ मैं तो प्रोकेराइट में कई सारे cistron मुझे दिखाई देते हैं it course for several proteins बात करेंगे लैको पर इसके बारे में यूकेराइट जो है it is a monocystron मतलब एक ही अमारेने से भाई एक ही protein बनेगा ये बात या पर की जा रही है जीन से ने के कुछी रिजन होते हैं जिससे प्रोटीन बनाएं जाता है तो हम कहते हैं कि भाई अपना जो DNA है उसके में जो जिंस टॉन कोकश नन होते बीचमे चिशेटे हैं आ अगे बढ़ एकगे लिट जीनसर है लोटे रहें ठोब execous ऑन गाते हैं ocas इसे region ऑभात पाते हैं तो यह इक इंपोर्टेंट भात करते हैं अग्जोंस किझ को कराते हैं also करें हैं ऑके रहें और ऑबेरिन नहीं करते हैं रेगूररी छींज मि ओर आरेले प्रोटेन बनाने में हंब नहीं करते हैं सही बात मेफिज ऑग लेंग के बात करम सब्सक्राइब त्यून्हें नहीं त्यूंट्स करने ँ कि वैसि Bowl दो हम पास भर गग करने के लिए तो हम कहते टीयारे ने भाई एक अड़ेंटर मोικόल यह क्या है बिटा एक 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 अड़ाप्टर मॉलीकुल है रायभु दुबारे प्ले स्टॉक्चर रोल डियूरिंग रांसलेशन सही बात है ओके नौव लेश टॉक प्रोसेस ऑप ट्रांस्किप्षिट की इस तरीके से दिने से यह मारेने बनता है लेट सी ट्रांस्किप्ष ीन जबारे ज्च चिए जुओ और यहां इस धिंद आवरे पॉलिमरेज प्लीस में इस डाऊट पर क्रोको करी लेकिन को भाइन कराके देगा उसको बाइं कराके डेगा सिग्मा फैक्ट जो की इनिशिएशन कर यहाँ पे नुक्लियोट साइड ट्राइफ पोस्पेड आपर प्रोवाइड करेगा इट अपनिंग ऑफ हेलिक्स नहीं करता है बाद में यहां पर टर्मिश्व फैक्टर में रोफ आ जाता है जो कि इस ट्रांस्किप्शन के प्रोसेस को एंड करा देता है बेटा सही बात है अब बात कर रहे हैं पर प्रोकेरियोर्स और यूकेरियोर्स के ट्रांस्किप्शन की तो देखो बहुत इंपोर्टन चीज़ें जो इस ट्रेबल से कंप्रिट हो जाएगे तो सिंगल आरेने पॉलीम बना देता है सही बात है साथ में आपको इन चीजों को भी नोट करना है जिसके बारे में एंसे कई पूछा जाता है यह अपना जो हमारेने बनता है डिने से वह इंवेच्वर हमारेने हम उसे कहते है या तो भी हेटरोजीनस आरेने उसे कहते है उसे हम क्या कहते है हेटरोजीनस आरेने जो की इनिशेली डिने से बनता है उसमें हम क्या करते है सबसे पहले उसका होता है स्प्लाइसिंग जहां पर इंट्रोंस को रिमूग किया जाता है उसके बाद उसके 5-10 पे यहाँ पे हम GTP आड़ करा देते हैं मिथाइल GTP आड़ कर देते हैं जिसे हम capping कहते हैं उसके बाद उसके tail लगा दी जाती है A-A-A-A-A-A है न, adenylate add किया जाता है 3-10 पे और उसे हम कहते tailing और इस तरह के splicing, capping और tailing के बाद immature mRNA, immature mRNA convert हो जाता है transcription and translation can be coupled in a bacteria, bacteria में क्या होता है बिटा कि transcription हो रहा है एक region से mRNA बनता हो जा रहा है, तभी के तभी काई सारे ribosome वहाँ पे आता है, उसका सिन, उससे protein बनाना शुरू कर देता है तो transcription and translation occurs simultaneously in procured, जबकि eukeris में ये चीज़े separately होती है ये बात यहाँ पे की ज़रे, जो कि बहुत important बात है, बात कर रहे genetic code की, तो यहाँ पे देखो George Gamow, इन्हों ने बाई सबसे पहले हमें बताया कि, he studied that the codon is made up of three nucleotides Harwin Khurana ने हमें बताया कि he synthesized RNA homopolymer co-polymer बनाए, ध्यान से देखना है, homopolymer मतलब क्या है, जी है, जी है, जी है, जी से कहते हैं, हम homopolymer है ना, तो homopolymer इन्हों ने बना कि दिया, Marshall Nirenberg ने क्या किया, he developed a cell-free system of protein synthesis, है ना, cell की बाहर protein बना कि दिखा, इन्हों ने खतरनाग लोग है, शिवरो उकावान ने का किया, इन्हों ने he discovered the polyonucleotide phosphoridase मेरा सबसे फिवरेट MCQE chapter में से, okay, he discovered the polyonucleotide phosphoridase, polyonucleotide phosphoridase क्या होता है, it is helpful in polymerizing the RNA in a template independent manner, मतलब आप ऐसा RNA बनाना चाहते हो बेटा, जिसका sequence कुछ इस तरिके से हो, जिसमें A हो, मान लो जिसमें C हो, मान लो जिसमें A आता हो, मान लो जिसके बाद फिर से A आता हो, आपके मन के अनुसार बनाना चाहते हो, तो RNA कैसे बनाओगे भाई, पहले तो DNA लगेगा, DNA से तो RNA बनता है, लेकिन सिविरो कवाने, एक में एंजाइम ढूनके निकाल, जिस एंजाइम को हम करें, polyonucleotide फॉस्पोरलाज, जो की टेंप्लेट इंडिपेंडट मैनर में इसको टेंप्लेट की ज़रुवत नहीं टेंप्लेट, DNA की ज़रुवत नहीं इस RNA को बनाने के लिए, आपके पास एंजाइम है, निकलेड़ाज जोड़ दो, जो इस सिक्मेंस में चाहिए, है ना, तो इससे कहते हैं, टेंप्लेट इंडिपेंडट मैनर में RNA बनाना, कौन से एंजाइम के हेल्ट से, polyonucleotide phosphorylase नाम के एंजाइम से, आप इस चीज़ कर सकते हो, तो खतरनाक डिसकोरी है, यह, what are the silent feature of a genetic code, the codon is tripled, आपको पता है, 61 codons होते हैं, जो कि around, around 20-21 amino acid बनाते हैं, यहाँ पर हम एब भी बात नोट कर लगी कि इनिशेशन codon जो रहेते हैं, हमेशे AUG रहेगा, UA, UAG, यह एक termination codon है, जो किसी भी amino acid के लिए codon नहीं करते हैं, हम कहते हैं, इसको बनाने के लिए कई सारे codon हो सकता है, कि काम कर रहे हो, इसके वाज़े से हम कहते हैं, कि इस codons are degeneracy, इस property कम degeneracy कह रहे है, codons को हमालेस होते हैं, बिलकुल एक के बात, एक लगी हुए होते हैं, हमारे ने के उपर, the code यह universal है, जो codon आपके body में, मान लो, मान लो किसी lysine के लिए code कर रहा हो, right, हम ऐसे मान लेते हैं, कि lysine के लिए code कर रहा है, तो वही codon bacteria में भी lysine ही बनाएगा, right, that is, हम कार ला है, the codon is nearly universal, AVG codes for methionine, and is also act as a initiator codon, यह बात बहुत important बात है, तो also act as a initiator codon, बिलकुल सही बात है, okay, अब बात करते हैं, fine, okay, कहा गया है, okay, okay, now let's talk about mutation के बारे में बात करते हैं, दो टाइप के mutation यह पर पढ़ेंगे, एक है point mutation, एक है frameship mutation, point mutation is a change of a single base pair in a gene for beta globin change that results in the change of human acid residue, for example, glutamate by valine में change हो जाता है, the glutamate goes well in well, बात करें तो यहां पर RNA के जो nucleotide sequence है, उसमें आपने एक nucleotide add कर दिया है, एक बाहर निकाल दिया, तो completely codon change होगे ना, जिसे हम कहते है, frameship mutation, so insertion and deletion of one or two basis changes the reading frame from the point of insertion and deletion, called as frameship mutation, बात करें, tRNA की the tRNA को हम adaptive molecule कहेंते हैं, बहुत important बात है, secondary structure इसका, यह पुछाता है, be careful, secondary structure इसका Clover lip के जैसे दिखता है, क्या primary structure दिखता है नहीं, क्या tertiary structure दिखता है, नहीं, इसका secondary structure Clover lip के जैसे दिखता है, tRNA has an anti-codon loop and a minus it acceptor end, at the 3-end, यह जो tRNA है, इसका जो 3-end है, इसके उपर amino acid यह आपे आके adapt हो जाते है, उसको पकड़ लेता है, there are no tRNA for the stock codon के लिए कोई भी tRNA नहीं है, बेटर tRNA are specific for each amino acid, बहुत important बात हो लिए, now let's talk about the translation, translation refers to the process of polymerization of amino acids to form polypeptide, सबसे पहले, tRNA आता है, जो charge हो जाता है, अमाना से पकड़ लेता है, हम कहते है, it is the charging of a tRNA, ribosome के पास दो unit होते हैं, एक को हम कहते है small unit, एक को हम कहते है larger unit, अगर आपको पता अगर होगा, तो मुझे जरा बताना comment section में, कि यह जो smaller and larger unit किस से जुड़े होते हैं, यह जो smaller unit है, यह जो smaller unit है बेटा, यह यहाँ पर, यह मारेने के साथ यहाँ पर attach हो जाता है, जबकि larger unit जो यह यह काम करता है, joining of amino acid को join करने के लिए यह काम करता है, यहाँ पर, एक मिन मैं थोड़ा उल्टा निकाल दिया, इसको कुछ इस तरगे से अपन निकालते हैं, एक मिन तो smaller unit को आपन नीचे निकालेंगे, लार्ज निकालेंगे, ओके, और smaller unit के पास, यह मारेने जोईन रहता है, ओके, large unit जो है, amino acid को जोड़ के देता है, दराइबोजम और सब्सक्राइब और जाइबोजम आपन ने इन बैक्टिरिया इस दर इनजाइम यह रइबोजाइन बहुत इंपोरटन बात है कि एक ऐसा आरेने हैं विच एक ऐसा आरेने हैं बेटा, विच आइक अजर चैलेंश्ट, किस तरीके से चैलेंश्ट क्या करता है और यह प्रेप्टरेट बांड बना देता है अमान आसिट के बीच में जो कि आरेने हैं खुद, प्रोटीन सिंथेजिस स्टार्स, एड़ स्टार्ट कोड़ान यह वे जी बिल्कु सही बात है, रिलीस फैक्टर आता है, इस कंप्लेटली आरेने को यह रीड करता हुए ज जिसका ट्रांस्क्रेप्चं नहीं होता, बाद में माननों यहां पर प्रोट ना रहाता है, जिसका ट्रांस्किपचं नहीं होता है, बात पते की यह है, कि लाटेंटल इस प्रेजिए बीचिणे अनल रेजए यह यह बात गविडैंड इंड अंट exist जीन खुद को एक्स्परेस करता है इंदफामा प्रोटीन तो प्रोटीन को बनने से रोकना है या उसको बनाना है इसरे को प्रोटीन के जुरूर थ है तो कि यह चाल मुझे चल के प्रोसेसिंग जब आप उसका कर रहे हो गजैब उसको ब्रेक कर दो खतम बाथ तो इंसुलिन नहीं बनेगा अगर नहीं बनाना चाहती है आप IQ हमारे ने को ट्रांस्पोर्ट किया ज़़ाए वह हमारेनेक तो निूक्लिस के अंदर बनता है उसको citoblasm में जाना पर जाना परता है बाद में उसका लेकिघन परकेरोस के अगर हम बात करें तो टर्यूरेस प्राइमरी एक्जाट हैंसरोथ अपर जया यहां फेक्वीलस ट्रास्राइब्बद सील отнош to है क्योंकि प्रोसेसिंग तो उसमें होता नहीं वह उसमें यह अमारे निकार ट्रांसपोर्ट नहीं होता क्योंकि नुकलिस नहीं है एक अपरेटर जी ऑपरेशन कि लैक्टोस को कपरेशन को किस类 टर चाहं परकॉर परेशन को किस तरगे स tä के ऐसे पर हम लैक्पर जाता है तो टूँझे अगर लेक्टोस को मेटबोलज करना है तो तो है क्पारेटर नहीं करना है और 3 structural gene होते हैं यहाँ पर जीसे हम कहते है जेड वाई और एजीन जेड जीन बीटा गरेक्टोसाइड बनाता है वाई पर्मियेद बनाता है और एजीन ट्रास-इस बनाता है प्रोमोटर टर्मीटर रेगुलोरर ऑपरेटर जीन इसके पास होते हैं यहाँ पर बहुत बहु के साथ आपको पढ़ाया गया है तो देखो यहाँ पर जो होता है यहाँ पर रिप्रेसर पोटिन बनाता रहता है जिसके बाद रिप्रेसर पोटिन आता है और यहाँ पर ऑपरेटर को जाके अटेच हो जाता है और आरने पॉलिमरस को इसको रीड करने नहीं देता है इंज यह रहे हैं क्योंकि हम उसको रह रहे हैं तो इससे नीगेटिव रिगुलियोशन कहते हैं देल से अंडर पॉजिटी रिगुलीशन देल्टोस एक्ट आज पर डशे अच्टोस अच्ट टोटन का हटा देता है और हम कहते हैं घ्र। आपको प्रब्रोजे वए अपने आपने वड़ते हैं तो क्यों ako अब फॉल्ड हया आप सकते हैं जिएंच्ब बार देख र चालव ita को अ मेगान प्रचेश्ट के बारेनमे करते हैं तो यह अपने top फॉर्टीक सीस मेल点 रहें उसका यह ओने नम दो पाइलोजिकल डेटा बायो मतलब लिविए इंफर्मेटिक मतलब इंफर्मेशन टेकनोलोजी तो इस ने करेंगे मतलब ने को बहुत तरीके से बना है किस किस नुकलोटाइट से बना है यह हम दुण्डेंगे और फिर अगर आपने जानकर पता कर ले तो आपको इंसुलिन को बनाने वाला जिन आप लाब में बना सकते हो तो सबसे पहले इसमें इंफॉरमेशन हमने धुनने शुरू कि की जीन बना कैसे कौन से नुकलेटर सिक्वेंस इस पर्टिकल्य जीन को बनाते इसे सब भी दून जीस धुनने की कोशिशित सब्सक्राइब और लॉट जीजisse which was aफ यहां यहां से सघ्मेंस में यहां से इस्प्रेशन सब्सक्राइब कर देखनेशन पर्याज में आके-vell। करते है बेटा जो कि को एक्सपरेस कर रहे है आर ने में हमने देखा कि DNA में कई सरे ऐसे रिजन भी होते हैं जो कि Non-coding होते हैं तो हमने सबसे बटे ऐसे घूझ धूंडें जो कि code कर रहे थे तो हमने जींज को दूना इन इसमें all the genes that is the DNA that are expressed as RNA are identified दूसरी मेथड भी हमने यूज की जिसे हम सिक्वेंस अनोटेशन के ते इस इस अ ब्लाइन अनोटेशन के ते हैं तो सिक्वेंस अनोटेशन में हमने कंप्रिट ने को धूनना शुरू कर दिया कि भाई इस से शुरू करो और इंटक लेके जाओ कि निक्लोटेट से डिय ने बनाए जबकि यहां पे एक्सवेंस टाइग में हमने से वही डियने के को इडिंटिफे गए जो कि प्रोटीन बना रहा था रहे जो कि खुद को एक्सपेस कर रहा था तो यह दोनों बात को नोट कर लो प्रोसेस के अगर हम बात करें तो कैसे धूंड आ गया तो सब्सक्राइब पर DNA को cut करो ला है with the help of vector right सब्सक्राइब बना दो enzyme use कर लो उसके बाद DNA के fragment बनेंगे उसका amplification कर लो sequencing of DNA done on a sangas meter यहां पर दू वेक्टर हम ने उसके एक वेक्टर है बहुत important है BAC और YAC क्योंकि लाज़ फ्रैग्मेंट हम यहां पर बनाते हैं large fragments को study करते तो यहां पर large fragment को bear करने वाद वेक्टर यूज़ किया जाता है जो अपना vector था प्लाजमेंट वो इतने बड़े DNA को hold नहीं कर सकता इसलिए यहां पर अलग वेक्टर यूज़ केगे BAC and YAC सही बाते ओके भाईसा और इस तरह के से human genome project को आगे लेके जाया गया तो देखे देखते वाटर दे silent features of the human genome project the human genome project contains 316 per million base पे अवरेज जिनकी जो नुकलिटाइस होते है वह होते अरवन 3000 basis 99.9 percent नुकलिटाइस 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 इसको 99.9 percent of nuclear basis are exactly the same in all places यहां पर हमें पता चला कि आपका और मेरा 99.9 percent DNA तो same है repeated sequence makes up a very large portion of a genome कुछ sequence होते है इसमें जो कि बहुत बार repeat हो रहे है राइट जितनी हमने वेरेबल नेंबर टैंग रिपीट भी का ओके लेज दन टू परसेंट पर सेंट ही प्रोटीन बनाता है human genome product identified the single base differences single nucleotide polymorphism भी उन्होंने identify कि है जिसे हम SNP कहते है डिने फिंगर मैं बात कर तो देखो यहां पर सेंट तो टैंगे एड़नेश इन पहीक हो तो स्टेटिट सेंटेंगी किस्पेशिए ग्रीटाय है देखते हैं बइब यह यह अब है इस असे सब्सक्राइब्स अलग होते हैं जिसके अलग हुते हैं जिससे अप इसे सैटेलेट डिन में होता क्या है देखो यह जो satellite DNA है इसकी density अलग है देखो हमने DNA के तुकड़े किये उसमें कुछ फ्राइग में हमें ऐसे दिखा जिसकी density ज्यादा अलग है बाकी से हमने कहा कि वो satellite DNA satellite DNA में देखा तो हमें दिखा दिया कि इसमें यार कुछ nucleotide repeat होते हैं नाइन nucleotide से अगर ज्यादा nucleotide repeat हो रहे है nucleotide मतलब क्या देखो सिंपल सा concept देखो या यह DNA है बीटा यह DNA है ओके भाई साथ यह DNA है यह DNA है तो इसमें nucleotide से है ना ऐसे 9 nucleotide से ज्यादा nucleotide अगर किसी DNA में है तो हमने कहा उस particular DNA के कि यह तो यह mini satellite DNA है ओके और किसे किसे में कम nucleotide एक से लेके 8 तक है थो हमने कहा कि इस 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 में माइक्रो सैटेलेट डियाने यह माइक्रो ही मीनी माइक्रो मतलब बहुत ही छोटा मीनी मतलब उससे बड़ा मीनी सैटेलेट DNA में वेरियेबल नंबर टैंडम रिपीट होते हैं अब यह जो DNA होता है इसमें nucleotides रिपीट होते हैं हमें दिखते हैं जिसका नमबर आपकी इसमें मान लो यहां पे एक पर्टिकुल नुक्लरबेकर सीधमेंस है क्द्रीऌ अजिसे आठ हो गया मान दो यह आपके इसमें ACT जाया फिर से ACT जाएगा कि फिर से ACT जाएगा इसे मांदो आपके आपके DNA में 20 बार loop हो रहा है मेरे DNA में 25 बार loop हो रहा है तो यह difference जो है इसे में तो variable number tundall repeat tundall repeat आपमेंभी रिपीट हो रहा है इसका नंबर अलग-अलग है बेटा ओके उसका नंबर आपकी समें 20 मेरे इसमें 25 है ऐसे हार एक डियन अपने पास कितने क्रोमोजूम है 46 क्रोमोजूम कितने अलग-अलग टाइप के नुकलोटाइड राइट वह कितने बार रिपीट हो रहे है उसके अकॉर्डिंग अपन है इडिटिफाइ कर सकते कि वह आपका डियन है यह मेरा डियन यह बात है आप डियन फिंगर प्रिंटिंग में होती है सही बात है नाव वाट अर्ड़ फीचर्स ऑफ रिपीटिटिव बात है यह यह चलो वाइड दो नट चोड फॉर इनी प्रोटिक यस भाई अगर नहीं तो आपके बोड़ी में अलग है इन होर्मोन बन रहे होते मेरी समय अलग ऐसा नहीं इस्वेड पॉलिमॉपीज़ और है यह पुलिमॉर्फीज कर सकते पैट यह जले आऊ लिए तोनों के डिने का अरे वाई है क्यों पारइशन कर र रहा है जायागो法 बन गया है मona ओल्रभ आ ऐसके डियोप बने लेकिन तो तो फिंगर्पिंटिक वहाँ पर हें प। लाइध है तोट Nहीं cancer use the VNTR for the DNA fingerprinting यालेज जाफ्री ने चीज दूनकीनी कारी देखो किस तरी किस DNA fingerprinting किया जाता है सबसे पहले DNA को isolate किया जाएगा DNA को digest किया जाएगा by the enzyme restriction endonucleus separation of a DNA fragment is done by agarose jelly electrophoresis उसके बाद यह जो fragment थे उसको transfer कर देंगे हम transferring of a separated DNA fragment to synthetic membrane such a natrocellulose or nylon है ना इस membrane को उपर हमें इसको transfer करना है DNA के fragment को उसे blotting कहते है बेटा यह important point है एंसी को बंदा है अपर है यहां पर यहां पर VNTR probe लेंगे और जो DNA transfer किया है उसके उपर इस प्रूब को चिपका देंगे और बैंड देखेंगे कि तरह किसे बैंड बनते है ना so detection of a hybridized DNA fragments by auto radiograph is done finally आप में और मुझे में अलग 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 टाइप की बैंड दिखाए देंगे हमें पता जाए कि यह DNA किसका है ना बेटा यह जो topic है molecular basis of unit है यह थोड़ा ना conceptual topic है इसमें सिफ पढ़ने से नहीं होगा अगर आपका strong word नहीं है तो एक बार दो घंटे दे दो इस topic को सीत्री स्रीव में बहुत अच्छे से इसको explain किया गया है तो पिछले साल का सीत्री सीज देखना इस बार तो हमने उसके MC को पर ज्यादा अधन देखना वाटी को यह लाक ओपर व्रन देखं़ें आको उपर यो देने में सिंगर्पिंटिंग की उत्व बारों यह भोल।्त अशीज reality ती सब होगा चैनल को सबसाइक करतो यह नि kanal से इन इन नोर्स को डाउंड़ करतो बैट चंग मिलते हैं जल्दीnh next session में लवी बेटा टेक केर बाई बाई